प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे आठवीं कक्षा के विज्ञान का पांचवा अध्याय, कोयला और पेट्रोलियम। इससे पहले कि हम अध्याय की शुरुआत करें, आइए हम यह देख लेते हैं कि हम इस अध्याय के बारे में पहले से ही क्या-क्या जानते हैं। तो हम जानते हैं कि परिवहन के लिए कौन-कौन से संसाधनों का इस्तेमाल किया जाता है। फिर हम जानते हैं इन संसाधनों को चलाने के लिए किस तरह के ईंधन आवश्यक होते हैं और थोड़ा बहुत हम यह भी जानते हैं कि ऊर्जा के ये स्रोत हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं। परंतु आज हम इस अध्याय में ऊर्जा के इन्हीं स्रोतों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। बच्चों, तो चलिए अब हम देखते हैं कि आज के इस अध्याय में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम जानेंगे अक्षय प्राकृतिक संसाधन और समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों के बारे में। फिर हम पढ़ेंगे कि कोयला और पेट्रोलियम किस प्रकार बनते हैं। इसके बाद हम जानेंगे प्राकृतिक गैस के बारे में और अंत में हम बात करेंगे सीमित प्राकृतिक संसाधनों के बारे में। बच्चों, क्या आप जानते हो कि अक्षय प्राकृतिक संसाधन किसे कहा जाता है? ये वो संसाधन हैं जो प्रकृति में असीमित मात्रा में उपस्थित होते हैं और मानवीय क्रियाकलापों से समाप्त नहीं होते। उदाहरण, सूर्य का प्रकाश, वायु। अच्छा, अब बताइए समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं? यह वे संसाधन हैं जो मानवीय क्रियाकलापों द्वारा समाप्त हो सकते हैं। प्रकृति में इन स्रोतों की मात्रा सीमित है। उदाहरण, वन, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि।
बच्चों, चलो अब मैं आपको कोयले की कहानी सुनाती हूँ, अर्थात यह बताती हूँ कि कोयला कैसे बना। आप सबने कोयला तो ज़रूर देखा ही होगा। यह पत्थर जैसा कठोर और काले रंग का होता है। खाना पकाने हेतु उपयोग आने वाले ईंधनों में से एक कोयला भी है। पहले इसका उपयोग रेल इंजनों को चलाने के लिए भाप बनाने में होता था। इसका उपयोग तापीय शक्ति संयंत्रों में विद्युत उत्पन्न करने हेतु भी किया जाता है। कोयले का उपयोग विभिन्न उद्योगों में ईंधन के रूप में भी किया जाता है। आओ अब यह जानें कि कोयला हमें कहाँ से प्राप्त होता है और यह कैसे बनता है। लगभग 300 मिलियन वर्ष पूर्व पृथ्वी पर निचले जलीय क्षेत्रों में घने वन थे। बाढ़ जैसे प्राकृतिक प्रक्रमों के कारण यह वन मृदा के नीचे दब गए। उनके ऊपर अधिक मृदा जम जाने के कारण वे संपीड़ित हो गए। जैसे जैसे वे गहरे होते गए, उनका ताप भी बढ़ता गया। उच्च दाब और उच्च ताप पर पृथ्वी के भीतर मृत पेड़ पौधे धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए। कोयले में मुख्य रूप से कार्बन होता है। मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं, क्योंकि यह वनस्पति के अवशेषों से बना है। अतः कोयले को जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं। वायु में गर्म करने पर कोयला जलता है और मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करता है। बच्चों, चलिए अब एक नज़र डाल लेते हैं कोयले के प्रक्रमण द्वारा प्राप्त उपयोगी उत्पादों पर। उद्योग में कोयले के प्रक्रमण द्वारा कुछ उपयोगी उत्पाद प्राप्त होते हैं, जैसे कोक, कोलतार और कोयला गैस। आओ सबसे पहले हम कोक के बारे में जानें।
यह एक कठोर, सरंध्र और काले रंग का पदार्थ है। यह कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है। कोक का उपयोग इस्पात के औद्योगिक निर्माण और बहुत से धातुओं के निष्कर्षण में किया जाता है। कोयले की दूसरी उपयोगी उत्पाद कोलतार या लुक है। यह एक अप्रिय गंध वाला काला पदार्थ है। यह लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण होता है। कोलतार से प्राप्त उत्पादों का उपयोग प्रारंभिक पदार्थों के रूप में दैनिक जीवन में काम आने वाले विभिन्न पदार्थों के औद्योगिक निर्माण में तथा उद्योगों जैसे संश्लेषित रंग, औषधि, विस्फोटक, सुगंध, प्लास्टिक, पेंट, फोटोग्राफिक सामग्री, छत निर्माण सामग्री आदि में होता है। एक रोचक तथ्य यह भी है कि मौत और अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में लाए जाने वाली नेफ्थलीन की गोलियाँ भी कोलतार से प्राप्त की जाती हैं। कोयले का एक और उपयोगी उत्पाद कोयला गैस है। कोयले के प्रक्रमण द्वारा कोक बनाते समय कोयला गैस प्राप्त होती है। बच्चों, कोयले के बारे में जानने के बाद आओ अब हम पेट्रोलियम के बारे में जानते हैं। ईंधन के रूप में पेट्रोल का उपयोग हल्के स्वचालित वाहनों जैसे मोटरसाइकिलों, स्कूटरों और कारों में होता है। भारी मोटर वाहनों जैसे ट्रकों और ट्रैक्टरों को चलाने के लिए डीजल काम आता है। ये ईंधन प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त होते हैं, जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। पेट्रोलियम शब्द की उत्पत्ति पेट्रा अर्थात चट्टान एवं ओलियम अर्थात तेल से हुई है, क्योंकि ये ज़मीन के नीचे की चट्टानों के मध्य से निकाला जाता है। बच्चों, क्या आप जानते हो कि पेट्रोलियम कैसे बनता है?
पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ है। जब ये जीव मृत हुए, इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर जम गए और फिर रेत तथा मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। लाखों वर्ष में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब ने मृत जीवों को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में परिवर्तित कर दिया। आओ अब हम यह जानें कि पेट्रोलियम का परिष्करण कैसे होता है। पेट्रोलियम गहरे रंग का तेलीय द्रव है। इसकी गंध अप्रिय होती है। यह विभिन्न संघटकों जैसे पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम आदि का मिश्रण होता है। पेट्रोलियम के विभिन्न संघटकों को पृथक करने का प्रक्रम परिष्करण कहलाता है। यह कार्य पेट्रोलियम परिष्करणी में संपादित किया जाता है। इसके बाद हम प्राकृतिक गैस के बारे में जानेंगे। प्राकृतिक गैस एक बहुत महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन है, क्योंकि इसका परिवहन पाइपों द्वारा सरलतापूर्वक हो जाता है। प्राकृतिक गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी के रूप में भंडारित किया जाता है। सीएनजी का उपयोग ऊर्जा उत्पादन हेतु किया जाता है। अब इसका उपयोग परिवहन वाहनों में ईंधन के रूप में किया जा रहा है, क्योंकि यह कम प्रदूषणकारी है। यह एक स्वच्छ ईंधन है। सीएनजी का अधिक लाभ यह है कि इसे घरों और कारखानों में सीधा जलाया जा सकता है, जहां इसकी आपूर्ति पाइपों के माध्यम से की जा सकती है। पाइपों का ऐसा जाल गुजरात के बड़ोदरा जिले में, दिल्ली के कुछ भागों में और अन्य स्थानों पर भी उपलब्ध है।
प्राकृतिक गैस का उपयोग प्रारंभिक पदार्थ के रूप में बहुत से रसायनों और उर्वरकों के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। भारत में प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार हैं। हमारे देश में प्राकृतिक गैस त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कृष्णा गोदावरी डेल्टा में पाई जाती है। बच्चों, आओ अब हम पेट्रोलियम के विभिन्न संघटकों और उनके उपयोग के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले है द्रव रूप में पेट्रोलियम गैस। इसका उपयोग घरों और उद्योगों में ईंधन के रूप में किया जाता है। दूसरा है पेट्रोल। इसका उपयोग मोटर ईंधन के रूप में एवं शुष्क विलायक के रूप में किया जाता है। मिट्टी का तेल। इसका उपयोग स्टोव, लैंप और जेट वायुयान के ईंधन के रूप में किया जाता है। फिर है डीजल। यह भारी मोटर वाहनों और विद्युत जनित्रों के लिए ईंधन का काम करता है। स्नेहक तेल। इसका उपयोग स्नेहन के लिए किया जाता है। पैराफिन मोम। यह मरहम, मोमबत्ती, वैसलीन आदि बनाने के काम आती है। और अंत में है बिटुमिन। इसका उपयोग पेंट एवं सड़क निर्माण में किया जाता है। अब अध्याय के अंत में हम एक अति आवश्यक विषय पर चर्चा करेंगे। कुछ प्राकृतिक संसाधन जैसे जीवाश्म ईंधन, वन खनिज आदि समाप्त होने वाले होते हैं अथवा सीमित हैं। इसलिए यह आवश्यक है कि हम इन संसाधनों का उपयोग तभी करें जब नितांत आवश्यक हो। इसके परिणाम स्वरूप पर्यावरण बेहतर बनेगा, विश्व उष्णन कम खतरा होगा और ईंधनों की उपलब्धता लंबे समय तक बनी रहेगी। बच्चों, आओ अब हम इस अध्याय की जल्दी से एक बार दोहराई कर लेते हैं। हमने आज पढ़ा।
प्राकृतिक संसाधन दो प्रकार के होते हैं। अक्षय प्राकृतिक संसाधन, समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन। वायु में गर्म करने पर कोयला जलता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। कोक, कोलतार और कोयला गैस कोयले से प्राप्त होने वाले उत्पाद हैं। कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस फॉसिल ईंधन हैं। प्राकृतिक गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में भंडारित किया जाता है। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी और आशा करती हूँ आप सभी प्रश्नों के सही-सही उत्तर देंगे। तो आपका पहला प्रश्न है, घरों में ईंधन के रूप में इस्तेमाल की जाने वाली गैस कौन सी है? बच्चों, इसके लिए आपको तीन विकल्प दिए गए हैं और आपको सही विकल्प पर निशान लगाना है। तो आपके विकल्प हैं सीएनजी, नाइट्रोजन गैस, एलपीजी। आपका सही जवाब है एलपीजी। अगला प्रश्न, फॉसिल ईंधन किस प्रकार का संसाधन है? मैं फिर से दोहरा रही हूँ, फॉसिल ईंधन किस प्रकार का संसाधन है? दिए गए दो विकल्पों में से आपको सही विकल्प चुनना है। आपके दो विकल्प इस प्रकार हैं: समाप्त होने वाले, अक्षय प्राकृतिक संसाधन। तो सही उत्तर है समाप्त होने वाले। तो चलिए बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। वायु में गर्म करने पर कोयला कौन सी गैस उत्पन्न करता है? मैं फिर से दोहरा रही हूँ प्रश्न को। वायु में गर्म करने पर कोयला कौन सी गैस उत्पन्न करता है? इसका उत्तर आपको रिक्त स्थान में भरना है। तो इसका उत्तर है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अगला प्रश्न, सीएनजी का पूरा नाम क्या है? इसका उत्तर आपको रिक्त स्थान में भरना है।
सही उत्तर है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जिसे हम संपीड़ित प्राकृतिक गैस भी कहते हैं। अगला प्रश्न, कोयले से प्राप्त होने वाले कुछ उपयोगी उत्पादों के नाम लिखें। मैं प्रश्न एक बार फिर दोहरा रही हूँ। कोयले से प्राप्त होने वाले कुछ उपयोगी उत्पादों के नाम लिखें। तो आपका सही उत्तर है, कोयले से प्राप्त होने वाले कुछ उपयोगी उत्पाद हैं कोक, कोलतार और कोयला गैस। आपका आखिरी प्रश्न, पेट्रोलियम कौन-कौन से संघटकों का मिश्रण होता है? इसका सही जवाब, पेट्रोलियम विभिन्न संघटकों का मिश्रण होता है, जैसे पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम आदि। बच्चों, इसी के साथ हमारा आज का अध्याय कोयला और पेट्रोलियम समाप्त होता है। आशा करती हूँ आप सभी ने इसे ध्यानपूर्वक सुना और समझा भी होगा। अब आप इस अध्याय को अपनी पाठ्य पुस्तक से दोबारा से एक बार फिर से पढ़ लें और अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को हल करने की कोशिश करें। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें एवं खुश रहें। धन्यवाद।